सतनाम सत साहिब। संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी की भविष्यवाणी है जो आने वाले अवतार हैं कि जीते जी मरेगा, कई बार मरेगा और छद्मवेश में विचरेगा। इस पर थोड़ा गहराई से सोचते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा था। सबसे पहले मरने की प्रक्रिया को समझते हैं कि जब इंसान की मृत्यु होती है तब कैसे होता है। जब इस शरीर से आत्मा रूपी ऊर्जा निकलती है जो ईश्वर रूपी महान ऊर्जा पुंज का अंश है। ऊर्जा इसलिए कह रहे हैं जैसे ऊर्जा के दो रूप होते हैं, शब्द, एक तो आवाज़ होती है ऊर्जा में, दूसरा प्रकाश होता है। ठीक ऐसे ही इस आत्मा रूपी ऊर्जा के भी दो रूप इस शरीर के अंदर ध्यान योग करने वाला साधक जान पाता है। मरने के समय शरीर से ऊर्जा की चेतना सिमटती हुई, यानी जब मृत्यु होती है शरीर की तो नीचे पैरों से ऊर्जा सिमटती ऊपर की ओर आती है। पिंड यानी छाती और छाती के नीचे का हिस्सों से उठती हुई ब्रह्म क्षेत्र यानी इस क्षेत्र में आ जाती है, आ जाती है। आपने देखा भी होगा कि जब मनुष्य की मृत्यु होती है तो आँखों से आंसू या नाक से पानी या मुख का खुला रह जाना आदि, यानी इस तरह की, इस तरह की स्थिति आ जाती है, हो जाती है। तो वहाँ से समझ लेते हैं कि यहाँ से यानी आत्मा रूपी ऊर्जा निकली है, जगह से ऊर्जा निकलती है। ठीक ऐसे ही ध्यान साधना में चेतना सिमट कर ब्रह्मरंध्र में आ जाती है। ध्यान साधना में ठीक मृत्यु जैसी ही स्थिति होती है, क्रिया होती है और गहन समाधि साधक की लग जाती है। लेकिन इस प्रक्रिया में साधक जीवित रहता है, केवल अंतर इतना ही रहता है कि ध्यान साधना में साधक जीवित रहता है और उसके नीचे के शरीर का आभास उस साधक को भी नहीं रह जाता है। लेकिन जब संत की मृत्यु होती है या जो गहन समाधि में पहुंचा हुए संत शरीर छोड़ता है तो आपने देखा होगा या सुना भी होगा कि उसका जो है ब्रह्म क्षेत्र यानी यहाँ से फट कर निकलता है। तो इस प्रक्रिया में साधक जीवित रहता है और उसके नीचे के शरीर का आभास नहीं रहता है, उसे विचार शून्य हो जाता है। यह प्रक्रिया मरने जैसी ही होती है, यानी गहन समाधि में जब जाते हैं तो मरने जैसी प्रक्रिया होती है। लेकिन जब आम इंसान के साथ यह होता है, अंतिम समय में जब यह होता है शरीर छोड़ते समय, तो उसे बहुत भय व डर लगता है।
लेकिन साधक इसमें आनंद लेता है और वह बार बार ऐसे ही मरना चाहता है। तभी तो संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी ने कहा है कि जो दसवें अवतार आएँगे उनके विषय में कहा है कि वह जीते जी कई बार मरेगा, अर्थात गहन समाधि में जाएगा, अर्थात वह पूर्ण संत व योगी होगा। उन्होंने अपने एक वाणी में भी लिखा है और दूसरी तरह उनके बहुत सारी वाणियाँ हैं। देखिए, ये सचखंड डेरा बल्ला वालों की किताब है, इसमें बहुत सारी वाणियाँ हैं, इसमें लिखा है सहज समाधि उपाधि रहत होई, यानी इस तरह की सहज समाधि की जो उपाधि है वह बड़े ही भाग्य से मिलते हैं, बड़े भागी लिव लागी, यानी वह मनुष्य या वह व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली होता है जिसकी इस गहन समाधि के प्रति लिव लग जाती है, लगन लग जाती है। कही रविदास उदास दास, यानी जब गहन समाधि लग जाती है तो वह साधक जो है वह संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी भी उस समय उदास का मतलब यानी संसार से उपराम हो जाते हैं, उनको कोई मोह संसार से नहीं रहता, उस साधक को भी और संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी को भी। तो कह रहे हैं कि मति जन्म मरण भय भागी, उसकी जो मति है, मन है, उसकी जो जन्म मरण का जो भय होता है उससे हट जाता है, उसको कोई डर नहीं लगता है। और देखिए यहाँ भी इन्होंने कहा है, यह शब्द है ये जन्म मरण भय भागी, यहाँ भी इसका पूरा अर्थ है। तो आगे कह रहे हैं संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी कि ऐसे जो आने वाला है वह छद्म वेश में विचरेगा। छद्म का मतलब है जैसा वह है वह वैसा वह दुनिया के सामने दिखाई नहीं देगा, यानी है तो वह पूर्ण संत, लेकिन साधारण मनुष्य उसे जान नहीं पाएँगे कि यह पूर्ण संत है। अर्थात वह पूर्ण संत है लेकिन कभी भी अपने आप को दिखाएगा ही नहीं कि वह संत है। जैसे आजकल संत की एक वेशभूषा होती है, गेरुआ व महरूम रंग का उनका जो कपड़ा होता है, पहनावा होता है, वह वैसी वेशभूषा धारण नहीं करेगा। साधारणतः आजकल की पैंट शर्ट वाली वेशभूषा में ही रहेगा और विचरेगा, यानी अपने सभी कार्य उस साधारण तरीके से ही रहेगा। इसलिए कहा है कि वह छद्मवेश में विचरेगा। तो इसको संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी की जो भविष्यवाणी है वह ध्यान साधना की ओर ही जाते हैं कि वह एक पूर्ण संत होगा। और तो चलिए हम भी, हम लोग भी जो है इससे शिक्षा लेते हैं और अपने आप को ध्यान योग की ओर बढ़ाते हैं। सतनाम सत साहिब।